नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Top Trending GK में railway RRB NTPC maths series के अंदर। अभी तक हम 60 क्लास पूरी कर चुके हैं। आज की क्लास इकसठ नंबर है, जिसके अंदर हम 9 फरवरी के फर्स्ट शिफ्ट और सेकंड शिफ्ट का पेपर डिस्कस करने वाले हैं। इससे पहले 8 फरवरी तक के सभी पेपरों को जितने भी रेल में हुए थे उनकी मैथ को हमने कंप्लीट कर चुका है, जो आप Playlist ऑप्शन में जाके चेक कर सकते हैं। और यहाँ पर हम क्या है मोस्ट मोस्ट सवाल डिस्कस करने वाले हैं। तो आज का जो पहला सवाल है वो
वीडियो कंटिन्यू करें उससे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, यदि आप स्पेशल रेलवे ग्रुप डी और एनटीपीसी सीबीटी टू एग्जाम की तैयारी करें और अभी तक आपने मॉक टेस्ट सीरीज ज्वाइन नहीं किए तो अभी भी आपके पास मौका है। मॉक टेस्ट सीरीज से आपका कॉन्फिडेंस लेवल बनने वाला है, टाइम मैनेजमेंट हो गया, कौन सा सेक्शन वीक है, अभी भी आप उसको बूस्ट कर सकते हो। तो टेक्स्ट बुक पर अभी ऑफर चल रहा है जिसमें यदि आप TTGK Coupon Code यूज करते हो तो आपको एक्स्ट्रा यहाँ पर साठ रुपए का और डिस्काउंट मिलने पर इस डील को आप तीन सौ उनतालीस रुपए में एक वर्ष की वैलिडिटी, जिसमें सारे एग्जाम चार सौ प्लस एग्जाम, चाहे आप SSC की तैयारी करते हो, रेलवे, Banking, यूपीएससी, किसी भी एग्जाम की तैयारी करते हो, एक वर्ष की वैलिडिटी में सारे एग्जाम्स के आपको मॉक टेस्ट है वो एग्जाम पैटर्न पर आधारित ये आप डील ग्रैब कर सकते हो। ज़्यादा जानकारी के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, ये टेक्स्ट बुक ऐप और वेबसाइट दोनों पर अवेलेबल है, जो सेम एग्जाम पैटर्न और डैशबोर्ड पर आधारित यहाँ पर मॉक टेस्ट अवेलेबल होते हैं। तो चलिए कंटिन्यू कर लेते हैं, देख लेते हैं इन सभी मैथ के क्वेश्चंस का क्या एग्जैक्ट सॉल्यूशन होने वाला है।
कुछ इस प्रकार से है। ये 9 फरवरी का पहला पेपर था जो पहली शिफ्ट में था। उसका पहला सवाल क्या दे रखा है आपको, पांचवा सवाल था, तीन संख्याओं का अनुपात एक अनुपात दो अनुपात तीन दे रखा था। इनका एचसीएफ आपको 12 दे रखा था। संख्याएं पूछी थी वो क्या क्या थी, तो जो अनुपात दिया है उसी को आप एचसीएफ से मल्टीप्लाई कर दो, आपकी संख्याएं आ जाएगी। एक अनुपात दो अनुपात तीन आपको दे रखा है, इस अनुपात में संख्याएं थी और एचसीएफ आपका 12 है, तो आप इनको मल्टीप्लाई कर दोगे। जब एक को 12 से मल्टीप्लाई करोगे तो यहाँ पर 12 आएगा, दो को करोगे तो 24 आएगा और तीन को करोगे तो 36 आएगा। तो संख्या आपकी क्या क्या हो गई, 12 हो गई, 24 हो गई, 36 हो गई, इस प्रकार से हो गई। ऑप्शन नंबर क्या हो गया, एक हो गया। क्वेश्चन आठ, सेनाध्यक्ष अपने 40,125 सैनिकों को वर्गाकार आकृति के रूप में पंक्ति और स्तंभों में व्यवस्थित करना चाहता है। किस रूप में, वर्गाकार आकृति में। इसका मतलब है कि पंक्ति में जितने व्यक्ति है उतने स्तंभ में व्यक्ति होने चाहिए। उन्हें व्यवस्थित करने के बाद उसने पाया कि उनमें से कुछ सैनिक बच गए, तो बचे हुए सैनिकों की संख्या बतानी है। जैसे कि देखो, मैं चार सैनिक एक पंक्ति में व्यवस्थित करता हूँ तो चार ही मेरे को क्या करने पड़ेंगे, एक स्तंभ में व्यवस्थित करने पड़ेंगे। इस प्रकार से एक वर्ग बन चुका है कि चार सैनिक पंक्ति में और चार सैनिक वर्ग में। इसके बाद में कुछ सैनिक बच गए, तो वो बचे हुए सैनिकों की संख्या हमको बतानी है। ये हमारा सवाल है, तो इसको हम कैसे करेंगे।
तो हमें क्या करना पड़ेगा, इस संख्या का वर्गमूल लेना पड़ेगा। अब जितना बचेगा वो हमारा उन सैनिकों की संख्या हो जाएगी, मगर हम डायरेक्ट इसका वर्गमूल नहीं ले सकते क्योंकि ये पूर्ण वर्ग नहीं है, क्योंकि कुछ संख्या बच रही है। तो इसलिए हमें क्या करना पड़ेगा, वर्गमूल लेने की भाग विधि का यूज करना पड़ेगा। तो देखो भाग विधि की बात करते हैं तो मैं सबसे पहले आपको एक दूसरा पूर्ण वर्ग है जो पूरा पूरा वर्ग है उसको आपको भाग विधि से करके दिखाता हूँ। जैसे ये चालीस छियालीस है, इसको हम करेंगे भाग विधि से कि इसका कितना आता है, ठीक है, ये करना है हमें। तो पीछे से हम दो दो के स्थान के जोड़े बना लेते हैं, इस प्रकार से बना लिया है। अब हम देखते हैं कि पहला जो जोड़ा है चालीस, इससे छोटा वर्ग कौन सा है, इसके बराबर या इससे छोटा वर्ग कौन सा है। तो हम कहेंगे छः का जो वर्ग है छत्तीस, वो इससे छोटा है। तो किसका वर्ग है, छः का। तो कितनी बार, छः बार, छः का वर्ग है, इसलिए छः का भाग जब छः में दिया जाता है तो छत्तीस आता है। तो छः को छः से यहाँ तो लिख दिया छः और यहाँ छः बार गया जब ऊपर भी छः लिख दिया है। अब एक छः आपको यहाँ पर भी लिखना पड़ेगा। कितनी बार गया, छत्तीस बार गया, बचा कितना, चार बच गया, ठीक है, चार बच गया। अब देखो अगला जोड़ा उतार दो, नाइन्टी सिक्स, चार सौ छियानवे हो चुका है। अब इन दोनों को जोड़ो, छः और छः जोड़ने पर कितना आ रहा है, बारह आ गया। अब आप देखो मैं यहाँ पर मुझे एक नंबर लिखना पड़ेगा जिससे ये पूरी एक संख्या बन जाएगी, और जितना नंबर मैं यहाँ पर लिखूंगा उसी नंबर से मेरे को इस पूरी संख्या को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। यानी जो नंबर लिखूंगा उसी से मल्टीप्लाई करने पर इससे छोटा वर्ग, इससे छोटी संख्या आ जानी चाहिए, वर्ग नहीं इससे छोटी संख्या। जैसे देखो तो हम देखते हैं सबसे पहले, जैसे आगे आगे एक है तो मैं यदि चार से मल्टीप्लाई करूंगा जब मेरा आ जाना चाहिए लगभग, तो बारह यहाँ पर भी एक लिख दिया है और नीचे एक से ही मल्टीप्लाई, नहीं चार लिखा है या चार से करने की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर भी चार लिखना पड़ेगा। तो अब देखो चार को चार को चार से किया तो सोलह या एक ही हासिल, चार दूनी आठ और एक नौ हो चुका है और यहाँ पर चार आ चुका है, चार सौ छियानवे आ चुका है। यानी कि यहाँ पर भी आप चार लिखोगे और यहाँ पर भी चार लिखोगे, ठीक है, जितना ऊपर लिखोगे उतना ही नीचे लिखोगे, और यहाँ पर भी आपका भाग चार बार ही गया है, कहने का मतलब है इस प्रकार से लिखोगे आप। अब देखो कितनी बार गया, ये आपका चार सौ छियानवे गया और पूरा पूरा चला गया। तो यहाँ पर ऊपर कितना आया, चौंसठ आया है, यानी कि ये चौंसठ का वर्ग है चालीस छियानवे। ये होती है भाग विधि, इसका यूज कर कर हमको इसको सॉल्व करना पड़ेगा। तो देखो चालीस एक सौ पच्चीस इस प्रकार से दे रखा है। अब हम भाग विधि का यूज कर रहे हैं। तो देखो सबसे पहले सबसे पहले पीछे से दो दो के टुकड़े बना लो आप, इस प्रकार से बना लिए। अब जब मैं यहाँ पर इसका चार है, इससे छोटा वर्ग कौन सा है, ये दो का वर्ग है, यानी कि दो यहाँ लिखेंगे, दो ही बार भाग गया तो दो ऊपर लिखेंगे और एक दो आपको यहाँ पर भी लिखना पड़ेगा। अब इन दोनों को जोड़ते हैं, कितनी बार गया था चार, यहाँ तो चार लिख दो, तो ये तो हो चुका है आपका जीरो। अगली संख्या अगला जोड़ा उतार दिया है और यहाँ पर जोड़ने पर चार आता है आपका, दो में दो जोड़ेंगे तो कितना आ जाएगा, चार आ जाएगा। अब एक ऐसी संख्या से आपको इनको मल्टीप्लाई करना है जिससे कि जीरो एक जीरो एक में भाग चला जाए, उससे उसमें भाग चला जाए। तो देखो यहाँ पर यदि मैं वन लिखता हूँ और यहाँ पर भी वन लिखता हूँ तो इकतालीस, जीरो वन में इकतालीस का भाग नहीं जाएगा, ठीक है, यानी कि सबसे छोटी संख्या इकतालीस ही होगी, तो इससे छोटी तो हो नहीं सकती। यदि मैं यहाँ पर एक लिखता हूँ या यहाँ पर दोनों जगह एक लिखता हूँ तो इससे छोटा तो होगा नहीं, तो हमें अगला जोड़ा उतारना पड़ेगा। पच्चीस उतार दिया है। अब देखो भाग जा रहा है क्या, यदि यहाँ अगला जोड़ा उतारा है तो हमें एक जीरो यहाँ लगानी पड़ेगी और एक जीरो यहाँ पर भी लगानी पड़ेगी। अब देखो यदि मैं मान लिया कि एक एक सौ चार हो गया और एक बार क्या जा रहा है, अभी भी नहीं जा रहा, नहीं जा रहा, तो लास्ट हमारी संख्या यही थी, इससे आगे संख्या है नहीं तो हम और कुछ तो उतार नहीं सकते। तो लास्ट में आपके पास जो बचा है, अब भाग जा नहीं रहा है, लास्ट में जो बचा है 125 बचा है, तो यही बचेंगे आपके लास्ट में 25, 125 ही आपका लास्ट के अंदर बचेगा। तो ऑप्शन नंबर चार हो गया है कि इनको वर्ग के रूप में आप व्यवस्थित करोगे तो कितने बच जाएंगे लास्ट में, 125 लोग बच जाएंगे। ऑप्शन नंबर आपका चार हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर 18 की बात करते हैं। अब इसमें क्या दिया गया, निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और बताएं कि उनमें से कौन सा सत्य है। प्रत्येक अभाज्य संख्या विषम होती है। तो देखो अभाज्य संख्या का मतलब क्या होता है कि जिसके अंदर या तो खुद का भाग जाता है या एक का भाग जाता है, तो उसको हम अभाज्य संख्या कहते हैं। क्या सारी की सारी संख्याएं अभाज्य विषम है? तो हम एक बार लिख लेते हैं कौन कौन सी संख्याएं अभाज्य है। दो है, तीन है, पाँच है, सात है, फिर दो है, पाँच है, सात है, उसके बाद में ग्यारह आता है। तो देखो दो है ना, जो केवल एकमात्र ऐसी संख्या है जो विषम नहीं है, सम है, इसलिए ये हमारा ऑप्शन नंबर एक गलत हो गया है कि वो कह रहा है कि सारी की सारी विषम है, नहीं, दो हमारा सम है, एक संख्या ऐसी है जो सम भी है। किन्हीं भी दो अभाज्य संख्याओं का गुणनफल विषम संख्या होगा, नहीं, जब दो से यदि किसी भी अभाज्य संख्या को मल्टीप्लाई करोगे तब सम आ जाएगा, इसलिए ये ऑप्शन भी हमारा गलत हो चुका है, इसलिए ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा, न तो एक और न ही दो सत्य है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन बाईस, cos sec inverse x plus cosec inverse x, इसका मान बताना है।
और यहाँ पर क्या कंडीशन दे रखी है आपको, एक जो x का मान हम लेंगे वो एक के बराबर होना चाहिए या एक से बड़ा होना चाहिए, छोटा नहीं होगा, ठीक है। और मोड का मतलब है कि हमेशा मान प्लस ही होगा, ठीक। तो देखो अब क्या करते हैं हम, x का मान एक से बड़ा लेना है हमें, तो सबसे पहले इनवर्स फंक्शन की बात कर लेते हैं कि मेरे पास था सेक थीटा बराबर कोई भी राशि हो, मान लिया x है, ठीक है, सेक थीटा बराबर x दे रखा है आपको। तो जब मैं सेक को इधर से इधर लेके चला जाता हूँ तो वो मेरा क्या हो जाता है, इनवर्स फंक्शन बन जाता है। जैसे कि यदि थीटा बराबर सेक को इधर से इधर लेके चला गया तो ये मेरा क्या हो जाएगा, इनवर्स फंक्शन बन गया, ठीक है। इधर तो सेक थीटा था, सेक को उधर लेके चला गया तो ये क्या बन चुका है मेरा, सेक इन सेक इनवर्स एक्स बन चुका है, ये हो चुका है। अब हमें देखो इसमें देखो इस प्रकार से आपको दिया गया है रूप, तो आपको देखो इस प्रकार से दिया गया है। हम अब देख लेते हैं, आप इस वाले को देखो, ऊपर वाले को, इसको देखने से आपको जल्दी पता चलेगा। सेक थीटा बराबर एक्स दिया है, यानी कि ऐसा कौन सा कोण रखें जिस पर सेक का मान एक से बड़ा है, ठीक है। तो सेक की यदि बात करते हैं, सेक देखो जीरो पे कितना होता है, सेक जीरो का मान होता है वन, क्योंकि कोस का उल्टा होता है। और पैंतालीस की बात करें तो अंडर टू होता है, और नब्बे की बात करें तो अनंत होता है। इसी प्रकार कोसेक की बात करें तो अनंत होता है, यहाँ पैंतालीस पे अंडर टू होता है और यहाँ वन आता है, यानी कोसेक नब्बे का मान वन हो जाता है। तो अब ये आपके पास x के मान आ चुके हैं, या फिर कह दो कोसेक थीटा, कोसेक थीटा के मान आ चुके हैं, ठीक है। तो आप इसमें से कोई भी मान ले सकते हो, अनंत नहीं ले सकते, ठीक है, बाकी आप कोई भी ले सकते हो। वन लेते हो तो इधर भी वन आ जाएगा कि x का मान यदि मैं वन लेता हूँ तो सेक के लिए वन बराबर कितने पे होता है, जीरो पर, और कोसेक के लिए वन बराबर कितने पे हो जाएगा, नाइन्टी पे हो जाएगा। इस प्रकार से कर सकते हो आप, चाहे अंडर टू ले लो। तो देखो हम वन ले लेते हैं, ये ज़्यादा आसान पड़ेगा। आप अब मान रखो इसके अंदर, ये कोस हो चुका है सेक इनवर्स एक्स, ठीक है, सेक इनवर्स एक्स यानी कि मैं x की जगह क्या रखूं, वन रख रहा हूं, सेक इनवर्स वन रख दिया है। इसी प्रकार से यहाँ पर रख देता हूँ कोसेक इनवर्स वन रख दिया है, इस प्रकार से मान रख दिया है। अब सेक का मान वन किस कौन से कोण पर होता है, सेक का मान वन किस कोण पर होता है, जीरो पर होता है, तो आप यहाँ पर जीरो रख दोगे। और कोसेक इनवर्स वन यानी कोस कोसेक का मान वन कहाँ पर होता है, तो हम कह देंगे नब्बे पर होता है। देखो ये वन था, ऐसे देखो एक बार, कोसेक थीटा बराबर वन दे रखा था आपको, तो थीटा बराबर कितना हो जाएगा, यानी कोसेक थीटा बराबर वन दे रखा था तो कोसेक इनवर्स वन ऐसे लिख सकते हैं ना अपन। और थीटा का मान यहाँ पर कितना आना था, नब्बे था, तो यहाँ हो जाएगा नब्बे, ये नब्बे कोण नब्बे था, यानी कोसेक नब्बे बराबर वन है तो नब्बे बराबर कोसेक इनवर्स वन हो जाएगा। इसलिए मैंने इन दोनों की जगह इस प्रकार से रख दिया है। और बाहर आपका क्या है, कोस है, तो यदि आप अब अंदर क्या बचा, जीरो और नब्बे को जोड़ते हो तो जीरो नब्बे बचेगा, तो कोस नब्बे का मान कितना होता है, कोस नब्बे का मान जीरो होता है, इसलिए ऑप्शन फोर आ जाएगा। इस प्रकार से ये आपको करना है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन इकतीस, घड़ी की घंटे वाली सुई और मिनट वाली सुई के वेगों का अनुपात ज्ञात कीजिए। ओके, तो घंटे वाली एक सुई पूरा राउंड लगाने में, यानी कि पूरे का पूरा घड़ी का एक चक्कर लगाने में 360 डिग्री घूमने में कितना समय लेती है, तो हम कह देंगे कि चौबीस चौबीस क्या बारह घंटे लेती है। एक पूरा राउंड लगाने में कितना टाइम लेती है, बारह घंटे लेती है। इसी प्रकार से जो मिनट की एक सुई है वो एक राउंड लगाने में कितना घंटे लेती है, वो एक घंटे लेती है, ठीक है, एक घंटे लेती है। तो ये हमारे पास किस चीज़ का अनुपात आ गया है, ये हमारे पास समय का अनुपात आ गया है। इस समय इस रूप में है, यदि समय दे रखा है और दूरी बराबर है, उसको भी 360 डिग्री घूमना है और इसको भी 360 डिग्री घूमना है, तो हम कह सकते हैं कि चाल का जो अनुपात है वो इनका उल्टा हो जाएगा, यानी एक को आप इधर रख दो और 12 को इधर रख दो, इस प्रकार से हो जाएगा। तो ये आपको कहाँ मिल रहा है, ऑप्शन नंबर दो के अंदर दिखाई दे रहा है, तो ये हो चुका है। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर 39 की बात करते हैं। इस समीकरण को हमें हल करना है। सबसे पहले आप इसका एलसीएम ले लीजिए, तो क्या आ जाएगा आपके पास, यहाँ आएगा सिक्स एक्स हो जाएगा, फाइव वाई हो जाएगा, नीचे आपके पास पाँच वाई बच जाएगा, इस प्रकार पाँच इंटू सिक्स बच जाएगा, बीच में डॉट लगा दिया इंटू, और यहाँ पर आपके पास क्या आ चुका है, five x plus six y हो चुका है। अब आपको क्या करना है, ऊपर मल्टीप्लाई करना है। तो देखो आप सबसे पहले मल्टीप्लाई करो, नीचे तो जो तीस है उसको तो हम सबसे पहले बाहर लिख देते हैं इस प्रकार से, अंदर आप अब मल्टीप्लाई करो। सबसे पहले सिक्स एक्स को फाइव एक्स से भी करेंगे और सिक्स वाई से भी करेंगे। जब आप फाइव एक्स से करते हो तो यहाँ तीस एक्स स्क्वायर आ जाता है। इसी प्रकार से जब सिक्स वाई से करते हो तब आपका छत्तीस एक्स वाई आ जाता है। अब पाँच वाई को दोनों से मल्टीप्लाई करोगे, माइनस पाँच वाई को करोगे तो पच्चीस एक्स वाई आ जाएगा, और फिर उसके बाद में तीस माइनस तीस माइनस तीस वाई स्क्वायर आ जाएगा, ये आ जाएगा। अब आप, आपके पास थोड़ा सा और सरल कर लेते हैं। देखो अभी बाहर तो तीस ही रहने दो, अंदर एक तो तीस एक्स स्क्वायर बन चुका है, इन दोनों को यदि घटाते हैं, छत्तीस में से पच्चीस घटाओगे तो आपके पास कितना बचेगा, ये ग्यारह प्लस का ग्यारह एक्स वाई बचेगा, उसके बाद में माइनस का तीस वाई स्क्वायर ये बच चुका है। अब देखो हमारे पास यहाँ पर तीस है, अब तीस से तीस से क्या करोगे, सबके नीचे डिवाइड करोगे, क्योंकि ये सबके नीचे है, कॉमन है सबका। तो यहाँ पर यदि मैं भाग देता हूँ तीस से सबको, तो ये एक्स स्क्वायर हो चुका है। यहाँ पर क्या हो चुका है, ग्यारह एक्स वाई बटे तीस हो चुका है, और यहाँ पर कितना हो गया, यहाँ पर वाई स्क्वायर हो चुका है। तो ये आपका मान आ चुका है। मैंने क्या किया, ये एक बटे तीस था, इसको अंदर सबसे मल्टीप्लाई कर दिया है, तो भाग में नीचे जाएगा, तो यहाँ से तीस से तीस कट चुका है पहले ऑप्शन में, लास्ट में भी कट चुका है, और ग्यारह के नीचे तीस आ जाएगा क्योंकि वहाँ पर कट नहीं रहा है। तो ये आपको ऑप्शन चार में मिल चुका है। सवाल नंबर इकतालीस के अंदर क्या दिया गया है कि एक पूरी खुली हुई किताब के केवल कुछ पन्नों द्वारा बना कोण कितना होगा। देखो किताब इस प्रकार से आपने खोल दी है, ठीक है, ये आपकी किताब खुल चुकी है। तो लगभग ये क्या है कि इस प्रकार से ये कितने का कोण बन चुका है, 180 डिग्री का कोण बन चुका है। इस 180 डिग्री के कोण को या तो हम सरल कोण कहते हैं या ऋजु कोण कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर तीन, और ये ऋजु कोण ध्यान रखना कि एक सौ डिग्री के 180 डिग्री के कोण को ही कहते हैं, या तो सरल कोण कहते हैं या ऋजु कोण कहते हैं। तो ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। आगे बढ़ते क्वेश्चन अड़तालीस, पाँच परसेंट वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर पर एक हज़ार पच्चीस के ऋण को दो वर्ष में चुकाने हेतु किए जाने वाले वार्षिक भुगतान की राशि ज्ञात करनी है। तो देखो वार्षिक भुगतान का मतलब क्या है, किस्त वाले जो सवाल है, वार्षिक भुगतान का मतलब कि हर वर्ष उसको कितना कितना चुकाना पड़ेगा, उसका मतलब है कि एक हज़ार पच्चीस का ऋण लिया उसने दो साल के लिए, तो हर वर्ष उसको कितना कितना राशि चुकानी पड़ेगी, इस प्रकार से बताना है, ठीक है। तो इसमें हम क्या करेंगे, देखो किस प्रकार से निकलते हैं जब भी आपके पास किस्त वाले सवाल होते हैं। तो इसका देखो मैं दो तीन मेथड बताऊंगा आपको। सबसे पहला मेथड तो ये है कि जैसे ये आपको परसेंटेज दे रखा है पाँच परसेंट, पाँच परसेंट का मतलब क्या होता है, एक बटे बीस होता है, यानी कि हमारी राशि बीस पर एक बढ़ गई है, एक ब्याज मिला है और इक्कीस हो गई है, यानी कि हमें बीस उधार लिया था, इक्कीस देना पड़ेगा, इस प्रकार से। अब ये जो इक्कीस आया है इसका आप है ना ऑप्शन में भाग दीजिए, जिस भी ऑप्शन में भाग जाएगा ना वही हमारी राशि होगी, क्योंकि इस इक्कीस का पूरा पूरा भाग जाएगा, जो भी हमारी किस्त है उसमें पूरा पूरा भाग जाना चाहिए। तो ये देख लीजिए आप। अब हम यदि भाग देते हैं इसके अंदर तो देखो अब इसका इक्कीस का मतलब क्या है, तीन और सात है, ठीक है, तो तीन का भी भाग जाना चाहिए और सात का भी भाग जाना चाहिए। तो तीन का चेक करते हैं, तीन का भाग का मतलब क्या है, सारे अंकों को जोड़कर उसमें यदि तीन का भाग जाता है तो तीन का भाग पूरा पूरा जाएगा। ये आया आपका नौ, ये नौ दे रखा है, और ये देखो नौ नौ तो आप मान लो छोड़ दो, बाकी बचा पाँच।
तो पाँच में भाग नहीं जाता है, तो इस प्रकार से इसमें तीन का भाग पूरा पूरा नहीं जाएगा, क्योंकि नौ और नौ अट्ठारह हो चुके हैं, अट्ठारह और पाँच कितने होते हैं, तेईस होते हैं। चाहे आप ऐसे कर दो कि नौ बनते ही उसको छोड़ दो, बाकी बचे वो को काउंट कर लो। तो इस प्रकार से यहाँ पर पाँच बना या तेईस बचा, उसके अंदर तीन का भाग नहीं जाता, तो इस संख्या में भाग नहीं जाएगा। इसी प्रकार से यदि आप दूसरे में चेक करते हो तो ये दस बचता है और दस दोनों को जोड़ने पे दस बनता है और इसमें भी तीन का भाग नहीं जाएगा। तीसरे की यदि बात करें, पाँच और पाँच दस और ये सत्रह हो चुके हैं, सत्रह में भी तीन का भाग नहीं जाएगा। और चौथे ऑप्शन की यदि बात करो तो एक ही ऑप्शन हमारे पास बचा है, इसमें तो अब पूरा पूरा जाना चाहिए। पाँच और पाँच दस, दस हो गए और ये आपके पास आठ, अट्ठारह हो गए, अट्ठारह में तीन का भाग पूरा पूरा जाता है तो इस ऑप्शन में जाएंगे। ठीक है, यदि बाई चांस अब आप कहो कि ये तो आ गया, चलो कोई दो ऑप्शन बच जाते तो हम क्या करते, दो ऑप्शन बच जाते तो आप क्या करते, यहाँ तो चलो तीन ऑप्शन कट चुके हैं तो हम ये कर सकते हैं, दो ऑप्शन बच जाए तो क्या करें, तो सबसे पहले तो आप इस तरीके से करके देख लो। ठीक है, यदि कोई कैंसिल होता है तो कर दो उसको, ये हमारे पास टाइम बच जाएगा हमारा। अब यदि नहीं हुआ है तो हमें फिर करना ही पड़ेगा, तो करने के लिए हम क्या करेंगे, किस्त की राशि निकालने के लिए क्या करोगे आप, प्रत्येक किस्त जो राशि आपको दे रखी है, जैसे एक हज़ार पच्चीस दे रखी है, ठीक है, तो आपको अब आके क्या करना है, सबसे पहले क्या करोगे, स्टेप नंबर एक क्या है आपका कि जैसे ये आपको पाँच परसेंट दर दे रखी है, तो आपको निकालना है सबसे पहले एक प्लस आर परसेंट ये निकालना है, वन प्लस आर परसेंट निकालो, सबसे पहला स्टेप ये है। फिर दूसरे स्टेप में क्या करोगे आप, दूसरे स्टेप में हम अनुपात लेंगे, तो सबसे पहले वन प्लस आर परसेंट निकालते हैं, तो ये कितना आता है आपका, आर का मतलब आर परसेंट का मतलब क्या है एक, और पाँच परसेंट का मतलब पाँच बटे सौ करोगे एक बटे बीस हो जाएगा, इस प्रकार से हो जाएगा। और सॉल्व करोगे तो इक्कीस बटे बीस हो जाएगा, इक्कीस बटे बीस हो जाएगा। अब हमें क्या करना है, अनुपात लेना है, इसको उल्ट के लिखना है। सबसे पहला अनुपात जितने साल के लिए, पहले साल के लिए हमेशा एक लेंगे, दूसरे साल के लिए इसको उलट कर रख दो आप, बीस अनुपात इक्कीस, ठीक है। तीसरे साल की बात करता तो हम लिख देते ऊपर वाले को भी स्क्वायर कर देते और नीचे वाले को भी स्क्वायर कर देते, चार सौ नीचे चार सौ इकतालीस। तो हमें अभी दो साल के लिए कहा गया है, तो पहला अनुपात एक, दूसरा ये हो चुका है। इस अनुपात को यदि हम सरल करते हैं तो ये इक्कीस इधर चला जाएगा, हमारे पास आ जाएगा इक्कीस अनुपात बीस आ जाएगा, इक्कीस अनुपात बीस आ चुका है। अब देखो किस्त की राशि किस प्रकार से निकलती है, तो जो राशि हमने उधार ली थी सबसे पहले उसको लिख दो, उसके बाद में ये जो इक्कीस है इसको आप ऊपर लिख दो, नीचे क्या रखोगे, इन दोनों का योग लिखोगे, कितना आ चुका है, इकतालीस आ चुका है।
फिर इससे क्या मल्टीप्लाई करोगे, ये जो पहले स्टेप के अंदर जो आपका रेशियो आया है इसी से आप मल्टीप्लाई कर दो इक्कीस बटे बीस से, आपका आंसर आ जाएगा। अब देखो बीस से यदि पाँच से यदि मैं काटूँ तो ये चार बार कटेगा, इसको यदि आप पाँच से काटोगे तो दो जीरो पाँच, दो सौ पाँच बार कट जाएगा। इकतालीस से काटोगे तो कितनी बार जाएगा ये, इकतालीस से आपका पाँच बार जाएगा, ठीक है। अब आपके पास क्या बचा, ऊपर तो चार सौ इकतालीस इंटू पाँच बटे चार आ चुका है। अब आपको इसको मल्टीप्लाई करना है तो ये पाँच आया, फिर इससे किया तो जीरो, दो आई आपकी हासिल, फिर आपका बीस और दो बाईस आ चुका है, इतना आया और नीचे चार है। अब चार का यदि आप भाग देते हो तो पहले आपका कितनी बार जाएगा, पाँच बार जाएगा, फिर वापस पाँच बार जाएगा और फिर चार एकम चार, आगे जा नहीं रहा है, एक बच चुका है तो पॉइंट लगाओगे फिर दो बार जाएगा, पाँच सौ, पाँच सौ इक्यावन पॉइंट टू फाइव आ जाएगा, ऑप्शन नंबर चार आ जाएगा। इस प्रकार से करना पड़ेगा। दूसरा मेथड ये हो गया। तीसरे मेथड की बात करें तो ये दूसरा मेथड वैसे तो अच्छा है, इसी प्रकार से करने का आप रखना। तीसरा मेथड क्या है कि इस प्रकार से कह दें कि हम पाँच परसेंट का मतलब क्या है, पाँच परसेंट का मतलब क्या था, एक बटे बीस था, यानी कि राशि कितनी हो चुकी है, बीस से इक्कीस हो चुकी है, ठीक है। पहले साल क्या हो चुकी है, बीस से इक्कीस हो चुकी है, ठीक है। अगले साल भी हमें इतना ही देना पड़ेगा, तो हम कह सकते हैं अगले साल क्या हो जाता है, हम करते हैं इसका स्क्वायर, इधर भी कर देते हैं स्क्वायर चार सौ इकतालीस। अब वो पहले साल के लिए ये है, दूसरे साल के लिए ये है, ठीक है, मगर दोनों क्या कह रहे हैं, किस्त बराबर होनी चाहिए, जो हम लौटा रहे हैं वो किस्त दोनों साल की बराबर होनी चाहिए। तो इसको ऊपर वाले को भी बराबर करना पड़ेगा। इसके लिए हमें कितने से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इसको हमें इसको इक्कीस से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा दोनों, तो किस्त हमारी बराबर हो जाएगी। तो अब देखो किस्त बराबर हो जाएगी तो कितना आएगा, यहाँ तो चार सौ हो जाएगा, यानी कि इसको करोगे आप चार सौ इक्कीस बयालीस, चार सौ बीस हो जाएगा, और इस साइड कितना हो जाएगा, चार सौ इकतालीस हो जाएगा, ठीक है। और बाकी हमारे पास दूसरे साल के लिए तो थी चार सौ से चार सौ इकतालीस, ठीक है। तो ये हो चुका है, यानी अब हमारी दोनों किस्त बराबर हो चुकी है। ये चार सौ बीस पर पहला इतना लगा, इतनी किस्त चुकानी पड़ेगी हमें, और दूसरे साल की इतनी किस्त चुकानी पड़ेगी। हो चुकी है दोनों किस्त बराबर। तो अब आपके पास जो राशि थी वो तो ये हो चुकी है।
टोटल राशि तो ये हो चुकी है, प्रत्येक किस्त ये हो चुकी है चार सौ इकतालीस। टोटल राशि कितनी हो चुकी है आपकी? चार आठ सौ बीस रुपये की राशि आपने उधार ली थी। अनुपात की बात कर रहे हैं, आठ सौ बीस उधार ली थी, चार सौ इकतालीस की एक किस्त आपने चुकाई है प्रत्येक किस्त। टोटल राशि आपकी आठ सौ बीस ली थी आपने। आठ सौ बीस की वैल्यू आपको दे रखी है तो आप ऐसे लिखोगे कि आठ सौ बीस की वैल्यू कितनी दे रखी है आपको? एक हज़ार कितनी दे रखी थी? एक हज़ार पच्चीस दे रखी थी, ठीक है। तो एक की कितनी हो जाएगी? एक हज़ार पच्चीस बटे आठ सौ बीस। तो चार सौ इकतालीस की वैल्यू कितनी है? चार सौ इकतालीस से मल्टीप्लाई कर दोगे, इसको सॉल्व करोगे तो वही आपका आंसर आने वाला है। ये मैंने आपको तीन मेथड बता दिए, जो अच्छा लगे वो करना। सवाल नंबर चौपन, ए बी से पचास परसेंट कार्यकुशल है, तो तीन लोग हैं, ए बी सी है। वो क्या कह रहा है? ए बी से पचास परसेंट कार्यकुशल है, पचास परसेंट कार्यकुशल है, यानी कि बी जितना काम करता है ए उससे आधा ही काम करता है। तो हम कहते हैं एक इसको यदि बी दो काम करता है तो ए एक काम करेगा। अब सी क्या कर रहा है? सी एक दिन में ए और बी द्वारा एक साथ मिलकर किए गए कार्य का आधा कार्य करता है। यानी ए और बी मिलकर यदि टोटल तीन काम कर रहे हैं तो सी इनसे आधा काम करेगा, दोनों मिलकर ये जितना काम कर रहे हैं, ये तीन करते हैं तो ये आधा एक पॉइंट फाइव करेगा, वन पॉइंट फाइव करेगा। ये हो चुका है। अब देखो ये हमारे पास पॉइंट में आ चुका है, तो हम इसको दो दो से मल्टीप्लाई कर देंगे जिससे पूर्ण संख्या बन जाए। तो क्या करो आप, इसको यदि दो से मल्टीप्लाई करते हो तो ये दो हो जाएगा, ये चार हो जाएगा और ये तीन हो जाएगा। अब हमें देखो क्या दे रखा है, सी अकेले इस कार्य को चालीस दिन में पूरा कर देता है। तो अब हम क्या करेंगे, हमें सबसे पहले टोटल काम निकालना है। टोटल काम कहाँ से निकलेगा? सी का दे रखा है, सी चालीस दिन के अंदर काम पूरा कर देता है। एक दिन में तीन चीजें बनाता है सी, चालीस दिन में काम पूरा कर देता है। तो टोटल काम क्या हो चुका है, यानी चालीस चालीस इंटू तीन कर दो आप, तो टोटल यानी कि एक सौ बीस वस्तुएं बनानी है हमें, ये टोटल काम आ चुका है। अब पूछा गया है तीनों मिलकर इस काम को कितने दिन में पूरा करेंगे, तो तीनों यदि मिल जाते हैं तो कितना समय लगने वाला है उनको, तो हम ऊपर तो टोटल वर्क लिख देंगे और नीचे तीनों का एक दिन का काम या एफिशिएंसी लिख देंगे। तो तीनों ये दो बनाता है, ये चार बनाता है और ये तीन बनाता है। तो टोटल ये तीनों मिलकर कितना बना लेंगे, तो तीनों मिलकर छः और तीन नौ बनाते हैं। तीनों मिलकर कितना बनाते हैं, नौ बनाते हैं। तो हम लिख देंगे कि 120 तो टोटल वर्क हो गया है और एक दिन में यदि ये नौ बना लेते हैं तो कितने समय में समाप्त कर देंगे, नौ का भाग दोगे, एक बार जाएगा तीस बचा नौ तीस सत्ताईस हो गया है, तीन बट्टे नौ करोगे, थोड़ा और सरल कर देते हैं, एक बट्टे तीन हो जाएगा। इस प्रकार से ऑप्शन नंबर आपका चार आ जाएगा। ये हो चुका है।
सवाल अट्ठावन की बात करते हैं, वह छोटी से छोटी संख्या ज्ञात कीजिए जिसे तेरह सौ में जोड़े जाने पर पूर्ण वर्ग बन जाए। यानी कि इसमें क्या जोड़ा जाए कि ये पूर्ण वर्ग बन जाए। अब आप कैसे करोगे इस सवाल को, ठीक है, कि हमें देखना है कि एक इसके आसपास तेरह सौ के आसपास एक वर्ग देखना है, कौन सा है, वो आप कैसे देखोगे। वो यदि आपको पता चल जाता है तो आप ये समझ जाओगे कि इसके अंदर क्या जोड़ना पड़ेगा हमें। तो आप क्या करोगे, सबसे पहले दस, बीस, तीस इनके वर्ग निकालना सबसे आसान है। तो आप इनको चेक करते चलो, ठीक है, कौन सा वर्ग इसके आसपास आ जाता है। जैसे मैं देखता हूँ तीस का यदि वर्ग करता हूँ तो नौ सौ आता है, चालीस का यदि वर्ग करता हूँ तो सोलह सौ आता है, यानी कि तेरह सौ इनके बीच में ही होगा, तीस और चालीस के बीच में। और पास जाने के लिए क्या कर सकते हो आप, पैंतीस का निकाल सकते हो। पैंतीस का निकालना आसान होता है। तो पैंतीस का कैसे निकालते हैं, पैंतीस में यदि पीछे पाँच है तो पच्चीस आएगा और आगे तीन है तो एक, उससे अगली संख्या चार को तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो बारह पच्चीस आएगा। यानी कि पैंतीस का वर्ग बारह पच्चीस है, तेरह सौ अभी भी पैंतीस से बड़ा है, यानी कि तेरह सौ यदि है कोई संख्या जो भी तेरह सौ के आसपास कोई वर्ग है तो वो पैंतीस से भी बड़ा वर्ग है। अब हमारे पास कुछ संख्याएं बच चुकी है कि ये कौन-कौन सी हो सकती है, छत्तीस का हो सकता है, सैंतीस का हो सकता है और अड़तीस का, इस प्रकार से हो सकता है। तो हमें अब थोड़ा सा चेक करना पड़ेगा। छत्तीस का जब आप वर्ग की बात करते हो, छत्तीस को छत्तीस से मल्टीप्लाई करोगे तो बारह सौ छियानवे आता है। सैंतीस को सैंतीस से यदि मल्टीप्लाई करोगे तो तेरह सौ सिक्सटी नाइन आता है, ठीक है। तो ये हो गया। तो तेरह सौ के पास में ये दोनों ही वर्ग आ चुके हैं। इस प्रकार से आप एक एक चेक करते चलोगे, छत्तीस का निकाल लिया, सैंतीस का निकाल लिया। तो अब देखो हमें क्या कहा है, जोड़ने का कहा है। तेरह सौ में क्या जोड़ा जाए कि पूर्ण वर्ग संख्या बन जाए कम से कम, तो यही वर्ग बनता है तेरह सौ के बाद में। तो कितना जोड़ना पड़ा, सिक्सटी नाइन आपको जोड़ना पड़ेगा। ये हो चुका है। यदि वो घटाने का कहता तो आप कहते कि कितना घटाना पड़ता, चार घटाना पड़ता बारह सौ छियानवे बनाने के लिए, यानी पूर्ण वर्ग बनाने के लिए। तो इस प्रकार से आपको करना पड़ेगा। सबसे तरीका यही है कि इसी प्रकार से हमें एग्जाम में चेक करना पड़ेगा, और कोई तरीका नहीं है, ठीक है। तो ये हो चुका है हमारा सवाल नंबर अट्ठावन। नहीं तो फिर आपको वही भाग, भाग विधि है जो वो यूज करनी पड़ेगी, मगर सबसे आसान तरीका यही पड़ेगा आपके पास। सवाल नंबर उनसठ, उनसठ की यदि बात करते हैं, साइन इनवर्स एक बटे अंडर टू का मान याद कीजिए। इसका मान यदि हमें बताना है, मान बताना है इसका, तो देखो सबसे पहले इसका मान यदि आपको नहीं पता है, आप ऐसे देखिए।
ऐसे देखिए कि साइन इनवर्स बराबर एक बटे अंडर रूट टू है, इसका मतलब क्या है, यहाँ एक कोई भी राशि मान लीजिए एक्स थीटा जो भी मान लो आप वो मान लो। अब इधर इनवर्स है उधर जाएगा तो क्या हो जाएगा, इधर तो एक बटे अंडर रूट दो बच जाएगा, उधर जाएगा तो ये साइन साइन थीटा बन जाएगा। अब आप देख लो कि साइन थीटा का मान कब एक बटे अंडर रूट दो होता है। अब आप आसानी से देख सकते हो कि जब थीटा बराबर 45 डिग्री होता है तब इसका मान एक बटे अंडर रूट दो होता है। तो 45 डिग्री, अब आप ऑप्शन में देखोगे तो 45 डिग्री आपको देखो ऑप्शन नंबर चार में मिल रहा है, और नहीं यदि आपको तो आपको रेडियन में यदि इसको चेंज करना है तो पाई बटे एक सौ अस्सी से मल्टीप्लाई कर दो इस प्रकार से। तो ये यदि आप काटते हो तो चार आता है, तो पाई बटे फोर हो चुका है, ऑप्शन नंबर आपका चार हो चुका है इस प्रकार से। सवाल नंबर सिक्सटी थ्री की बात करते हैं। एक दुकानदार सामान बेचते और खरीदते समय दस परसेंट की सीमा तक की बेईमानी करता है। अंततः जब वह पकड़ा गया और दंडित किया जाता है तब उसने कितने परसेंट का लाभ कमा रहा था? यानी कि वो खरीदते समय भी दस परसेंट का बेईमानी करता है और बेचते समय भी करता है। तो क्या करेंगे हम, कंपाउंड वाला फॉर्मूला लगाएंगे, x plus y x into y बटे हंड्रेड इस प्रकार से। तो देखो दस परसेंट तो खरीदते टाइम करता है और दस परसेंट ही बेचते टाइम करता है, तो यहाँ पर दस दस परसेंट का प्रॉफिट कमाता है दो बार। तो ये हम लगा सकते हैं, ऊपर सौ आ जाएगा, नीचे भी सौ आ जाएगा। तो दस प्लस दस प्लस वन बराबर इक्कीस परसेंट हो चुका है ऑप्शन नंबर आपका दो। आगे बढ़ते हैं, सवाल नंबर बहत्तर की बात करते हैं। त्रिभुज एबीसी में कोण ए का मान कोण सी के मान से बारह अधिक है, बी का मान सी के मान से चार गुना है। सबसे पहले ये देखो कि बी का मान सी के मान से चार गुना है, तीन कोण है, ए है, बी है और सी है, इस प्रकार से तीन कोण है। अब वो कह रहा है कि ए का मान है ना जो सी के मान से बारह अधिक है, यदि सी को एक्स माने तो ए कितना हो जाएगा, एक्स प्लस बारह हो जाएगा, और बी कितना हो जाएगा, सी का चार गुना यानी फोर एक्स हो जाएगा। कोण ए, बी और सी के मान क्रम से कितने होंगे ये बताना है अब हमें, ठीक है। त्रिभुज के तीनों कोण हैं तो तीनों का योग 180 के बराबर होगा, फोर एक्स प्लस एक्स ये सब के सब 180 के बराबर होगा। इनको यदि आप जोड़ते हो तो ये सिक्स एक्स प्लस बारह बराबर एक सौ अस्सी के बराबर होगा। यदि यहाँ और ज़्यादा सरल करें तो यदि आप इसमें से दस घटाते हो तो सत्तर एक सौ अड़सठ आएगा। ये एक्स का मान यहाँ से भाग देते हो तो बारह दो बार गया और अड़तालीस, यानी x का मान कितना होगा, अड़तालीस, अट्ठाईस आ चुका है। X का मान कितना आ चुका है, अट्ठाईस आ चुका है। तो x आपका कितना हो जाएगा, अट्ठाईस। B की बात करते हैं, चार को अट्ठाईस से मल्टीप्लाई करोगे तो कितना आ जाएगा, एक सौ बारह आ जाएगा आपका। और अट्ठाईस में यदि आप बारह जोड़ते हो तो चालीस आ जाएगा। तो ये आपका हो चुका है, कहाँ मिल रहे हैं आपको, चालीस, एक सौ बारह और अट्ठाईस, ऑप्शन नंबर तीन के अंदर मिल रहे हैं। सवाल नंबर चौहत्तर की बात करते हैं, पच्चीस परसेंट सांद्रता वाले छत्तीस लीटर संतरे के रस में अस्सी लीटर संतरे के रस वाले रस की कितनी मात्रा मिलाई जानी चाहिए ताकि मिश्रण के अंदर कितना रहे, मिश्रण की सांद्रता साठ परसेंट रहे। तो एक तो पच्चीस परसेंट सांद्रता वाला है, एक अस्सी परसेंट सांद्रता वाला है और हमको बनाना है साठ परसेंट सांद्रता वाला, ठीक है। तो यहाँ पर कितना आ जाएगा यदि इनको घटाते हैं तो ये आपका आ जाएगा पैंतीस आ जाएगा और इधर आपका बीस आ जाएगा, ये आ चुका है। इस अनुपात में आपको मिलाना पड़ेगा इनको। थोड़ा और सरल कर लेते हैं, पाँच से यदि भाग दोगे तो चार बार जाएगा, पाँच से दोगे तो सात बार जाएगा, यानी चार अनुपात सात में मिलाना पड़ेगा। और वो कह रहे हैं कि ये भाग तो छत्तीस लीटर था, यानी चार की वैल्यू आपको दे रखी है छत्तीस है, तो एक की वैल्यू यहाँ से हमें पता चल चुकी है नौ है, तो सात को यदि आप नौ से मल्टीप्लाई करोगे तो तिरसठ आ जाएगा, तिरसठ मिलाना पड़ेगा, दूसरा वाला विलयन ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। सवाल नंबर अठहत्तर की बात करते हैं, what is the value of the digit A and B. A और बी की आपको वैल्यू बतानी है, ये एक संख्या की दो डिजिट दे रखी है आपको। तो देखो यहाँ पर तीन दे रखा है, एक तो इकाई के अंक की बात कर रहे हैं, यहाँ पर ए दे रखा है और यहाँ पर ए दे रखा है, यानी कि अब इन तीनों अंकों से देखो तीन को किस से मल्टीप्लाई करें कि वही अंक आ जाए, तीन को किस से मल्टीप्लाई करें वही अंक आ जाए, यानी तीन को ए से मल्टीप्लाई करने पर ए आया है तो तीन को ए की ऐसी क्या वैल्यू रखें कि वापस से वही वैल्यू आ जाए, ठीक है। तो ऐसी क्या वैल्यू है, ऐसी कौन सी वैल्यू है जिससे करने पे आता है, या तो आप वो देख लीजिए, नहीं तो आप ऑप्शन का सहारा लेंगे तो आसान हो जाएगा। जैसे पहले यदि पहली पहले ऑप्शन को यदि मैं चेक करूं, ए का मान आप पाँच रखते हो, पाँच दिए पंद्रह, ठीक है, पाँच को जब पाँच से मल्टी पाँच को तीन से मल्टीप्लाई करोगे तो वापस पाँच आ गया, यानी कि हमारा पहला ऑप्शन हो सकता है ए का मान। दूसरे को रखोगे यहाँ पर दो तीय छः होता है, जो कि नहीं होगा क्योंकि यहाँ पर ए ही आ रहा है, वही वैल्यू आनी चाहिए। तीसरा ऑप्शन भी हो सकता है, इसी प्रकार से चौथा ऑप्शन भी नहीं होगा, ठीक है। तो अब हमें पता चल चुका है कि इन दो ऑप्शन में से हो चुका है, दो ऑप्शन हमारे कट चुके हैं। अब आपको क्या करना पड़ेगा, बी का मान पहले ऑप्शन से रखना पड़ेगा और तीसरे ऑप्शन से रख के ही चेक करना पड़ेगा। तो देखो हमारे पास पहले क्या आ चुका है, एक और दो ऑप्शन से हमारे पास क्या आ चुका है कि यहाँ पर तो पाँच होगा, बी फाइव बी थ्री ये हो चुका है, और यहाँ पर पूरी वैल्यू आ चुकी है सात फाइव ये आ चुका है।
अब बी का मान एक बार तो आपको तीन रखना है और एक बार दो रखना है। तीन रखोगे तो क्या आ जाएगा, यहाँ पैंतीस हो जाएगा और यहाँ तैंतीस हो जाएगा। इन दोनों को यदि मल्टीप्लाई करते हो तो क्या पाँच सौ पिचहत्तर आता है क्या? इनके बीच का वर्ग होता है चौंतीस और चौंतीस का करते हो तो ग्यारह छप्पन होता है, एक घटाओगे तो ग्यारह पचपन आता है जो कि नहीं है, इसलिए ऑप्शन एक हमारा कट जाएगा। अब यदि आप दो रखते हो तो यह आता है पच्चीस आएगा, इंटू करोगे पच्चीस और फिर वापस से तेईस, तो इनके बीच को, इनको मल्टीप्लाई करने का क्या तरीका होता है, जिनके बीच का अंतर दो होता है उनको मल्टीप्लाई करने का क्या तरीका होता है, ये मल्टीप्लाई करने के तरीके के लिए आपको स्क्वायर पता होना चाहिए। तो जैसे इनके बीच में चौबीस आता है तो चौबीस का स्क्वायर होता है पाँच सौ छिहत्तर, उसमें से एक यदि आप कम कर देते हो तो पाँच सौ पिचहत्तर आ जाता है, जो कि इनका मल्टीप्लिकेशन होगा। तो पाँच सौ पिचहत्तर आ गया है यहाँ इन दोनों को, तो ये हमारा ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। इस प्रकार से करना है। सवाल नंबर बयासी की बात करें, दो आदमी एक साथ एक निश्चित गंतव्य की ओर चलना शुरू करते हैं। उनमें से पहला आदमी तीन किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलता है और दूसरा तीन पॉइंट पिचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से चलता है। दूसरा आदमी पहले आदमी से आधे घंटे पहले पहुंच जाता है गंतव्य स्थान पर। यानी कि दूरी तो दोनों की सेम है, दूरी सेम है तो हम क्या कह सकते हैं कि जैसे चाल का अनुपात आपको क्या दे रखा है, पहले तीन थी, दूसरे आदमी की तीन पिचहत्तर है, तो समय का क्या हो जाएगा अनुपात इनका उल्टा हो जाएगा। समय का अनुपात क्या हो जाएगा, इनका उल्टा हो जाएगा। इनको थोड़ा सा पहले और सरल कर लेते हैं, उसके बाद बात करेंगे समय अनुपात को थोड़ा सा और। ये पॉइंट हटाते हैं तो नीचे सौ आता है और इधर चला जाएगा तो ये तीन सौ, तीन सौ पिचहत्तर हो जाएगा। अब आप पच्चीस से यदि इसको काटोगे तो एक बार दो बार जाएगा, इधर काटोगे तो एक बार और पांच बार, एक बार और पांच बार, तो बारह पंद्रह आ चुका है। और सरल करोगे तो चार पाँच ये आ चुका है, चाल का अनुपात चार पाँच आ चुका है, ठीक है। तो समय का अनुपात क्या हो जाएगा, उल्टा हो जाएगा, पाँच चार हो जाएगा, क्योंकि दूरी बराबर है। अब वो कह रहा है कि दूसरा आदमी है ना वो आधे घंटे पहले ही पहुंच जाता है, तो यहाँ समय का अंतर हमें पता चल रहा है कि एक है और एक की वैल्यू आपको कितनी दे रखी है, आधा घंटा दे रखी है, तो चार की वैल्यू कितनी हो जाएगी, चार को आधे से मल्टीप्लाई करोगे तो दो हो जाएगी, और इसी प्रकार पाँच को करोगे तो टू पॉइंट फाइव हो जाएगी, ये हो जाएगी। अब आप इसको, अब आपको क्या पूछा है, दूरी पूछी है कितनी होगी, तो दूरी अब आप आसानी से निकाल सकते हो। दूरी बराबर क्या होता है, चाल लेनी है और समय लेनी है। बस ये है कि जिसकी आप चाल लोगे उसी व्यक्ति की चाल लोगे, उसी का समय लोगे। जैसे कि यदि दूसरे की बात करें, वो थोड़ा आसान है क्योंकि पॉइंट में नहीं आंसर, उसको समय लगता है दो घंटे, कितना, दो घंटे, और चाल कितनी है उसकी, चाल आपको कितनी दे रखी थी उसकी, तीन पॉइंट पिचहत्तर दे रखी थी। इस प्रकार से इनको अब आप मल्टीप्लाई करोगे तो कितना हो जाएगा, दो से यदि आप मल्टीप्लाई करते हो तो दस, एक आई हासिल, चौदह एक पंद्रह, एक आई हासिल, छः और एक सात, इतना हो जाएगा। और कितने स्थान के बाद जीरो लग रही है, दो के बाद लग रही है, तो ये हो चुका है। यानी इसको हम लिख सकते हैं सेवन पॉइंट फाइव किलोमीटर इतना दूरी है। ऑप्शन नंबर आपका एक हो जाएगा। सवाल नंबर चौरासी की बात करें, यदि एक दर्जन दर्पणों से भरा एक गत्ता गिर जाता है, यानी उसके अंदर मिरर या दर्पण है, हाँ मिरर है, वो एक दर्जन है, यानी बारह मिरर है, तो इनमें से कौन सा टूटे हुए दर्पण और ना टूटे हुए दर्पण का अनुपात हो सकता है। ये देखो टूटे हुए और ना टूटे हुए दोनों को जोड़ने पर क्या होता है, कुल आ जाता है, दोनों को जोड़ने पर कुल आ जाता है, दोनों को जोड़ने पर कुल आ जाता है। अब कुल दर्पण का तो कुल अनुपात है ये तो दर्पण का, और ये एक्चुअल वैल्यू है। बारह में जिसका भी भाग जाएगा वो हो जाएगा, पाँच का नहीं जाता है, ये ऑप्शन कट गया, इसका भी नहीं जाएगा, इसका भी नहीं जाएगा, छः का भाग बारह में पूरा पूरा जाता है, तो ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। ये करना था आपको यहाँ पर। सवाल नंबर पिचासी, पिचासी में क्या कह रहा है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है। प्रत्येक पूर्ण संख्या प्राकृत संख्या होती है कि, अब आपको पता होना चाहिए पूर्ण संख्या क्या होती है और प्राकृत संख्या क्या होती है। प्राकृत संख्या को नेचुरल नंबर कहते हैं और ये एक से स्टार्ट होते हैं, एक दो तीन चार। और पूर्ण संख्या जब हम जीरो को भी काउंट कर लेते हैं इसके अंदर, होल नंबर्स बोलते हैं इंग्लिश के अंदर, यदि जीरो को भी काउंट कर लें तो हम कह देते हैं कि ये पूर्ण संख्या है। जीरो प्लस नेचुरल नंबर्स को हम पूर्ण संख्या कहते हैं, जीरो प्लस प्राकृत संख्या को, यानी कि जीरो भी होगा इसमें। तो क्या प्रत्येक पूर्ण संख्या प्राकृत संख्या के अंदर आती है? नहीं, जीरो नहीं आता है प्राकृत संख्या के अंदर, तो ये ऑप्शन आपका कट चुका है। दूसरे की बात करते हैं प्रत्येक पूर्णांक। पूर्णांक का मतलब क्या होता है, जैसे कि पॉइंटों में मान नहीं होना चाहिए, माइनस एक हो गया, माइनस दो भी हो सकता है, तीन भी हो सकता है, चार भी हो सकता है, यानी माइनस की वैल्यू भी हो सकती है, प्लस की वैल्यू भी हो सकती है, लेकिन पॉइंटों में मान नहीं होगा। परिमेय संख्या क्या होती हो सकती है? परिमेय संख्या होती है रैशनल नंबर इंग्लिश में बोलते हैं, जिनको हम भिन्न में लिख सकते हैं, यानी एक्स बटे वाई के रूप में लिख सकते हैं, इस प्रकार से लिख सकते हैं, उनको हम क्या कहते हैं, परिमेय संख्या। तो क्या प्रत्येक पूर्णांक परिमेय संख्या होता है?
होता है। अब हमने यहाँ पर चार पूर्णांक लिए, हम ये रख के देख लेते हैं कि क्या ये परिमेय संख्या है क्या, इस इस रूप में इनको लिख सकते हैं क्या। तो देखो माइनस एक के नीचे यदि मैं एक लिख देता हूँ तो ये भिन्न के रूप में आ गया, यानी कि ये परिमेय संख्या बन गया। इसी प्रकार माइनस दो के नीचे भी एक लिख सकता हूँ, इसी प्रकार से तीन के नीचे भी। तो ये सब p बटे क्यू रूप में आ चुके हैं। P बटे क्यू बोल दो या x बटे वाई रूप बोल दो, यानी कि एक भिन्न के रूप में आ चुके हैं। तो हम कह सकते हैं कि सभी के सभी पूर्णांक परिमेय संख्या होते हैं। तो ये आपका ऑप्शन सही है। तीसरे ऑप्शन की बात करें, प्रत्येक परिमेय संख्या यानी जिसमें आप p बटे क्यू रूप बनता है पूर्णांक होती है क्या। अब देखो परिमेय संख्या की यदि हम बात करें तो पाँच बटे सात ले लो आप, ठीक है, इस प्रकार से ले लो। तो अब ये क्या पूर्णांक है क्या? इसको हम कभी भी पूर्णांक के रूप में नहीं लिख सकते। पूर्णांक का मतलब है कि पूरा पूरा रूप हो, भिन्न में नहीं हो। तो जब आप इसमें सात, पाँच में सात का भाग दोगे, ठीक है, तो पॉइंटों के रूप में आएगा, तो इसलिए ये पूर्णांक नहीं है। यानी कि परिमेय संख्या, प्रत्येक परिमेय संख्या पूर्णांक नहीं है, जबकि इसका उल्टा सत्य है, ये है कि पूर्णांक तो परिमेय संख्या है मगर प्रत्येक परिमेय संख्या पूर्णांक नहीं है। तो केवल ऑप्शन नंबर दो सत्य है हमारा, ऑप्शन तीन हो जाएगा यहाँ से आपका ऑप्शन तीन हो जाएगा कि केवल दो सत्य है। आगे बढ़ते हैं, सवाल 86, इसमें क्या दिया गया, निम्न ग्राफ का अध्ययन करें और दिए गए प्रश्न का उत्तर दें। कंपनी ए के लिए वर्ष 2015 से 2016 तक उत्पादन में कितने प्रतिशत की कमी हुई? ए की बात करते हैं, 2015 से 2016 में कितने की कमी हुई है? यहाँ पर पाँच दे रखा है और यहाँ पर आपको चार दे रखा है। यहाँ पर पाँच है, यहाँ पर चार है, कितने की कमी हुई है? एक की कमी हुई है पाँच पर। परसेंटेज के लिए आप इस प्रकार से लिखोगे बीस परसेंट की कमी हुई है, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। सवाल नंबर सत्तासी की बात करते हैं, निम्नलिखित पाई चार्ट भारत के विभिन्न राज्यों में विभिन्न व्यवसाय करने वाले व्यक्तियों की संख्या को प्रतिशत के रूप में दर्शाता है। किसान को निरूपित करने वाले वृत्तखंड के लिए केंद्रीय कोण का मान बताना है। किसान का जो भाग है वो 11 परसेंट है, तो हम कह देंगे पूरे में से 11 है, और इसको आपको कोण के रूप में बताना है तो पूरा कोण 360 होता है, तो 360 का 11 कितना परसेंट है ये बताना है। जीरो से जीरो काट दी, 11 को जब 36 से मल्टीप्लाई करोगे तो इतना आएगा, नीचे 10 है, यानी 39.6 हो जाएगा आपका केंद्रीय कोण। ये किसके बराबर होता है, लगभग में आंसर पूछा है तो 40 के बराबर होता है, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। सवाल नंबर 88 की बात करें, क्या पूछा गया है, कौन सी शाखा या शाखाओं में वर्ष 2016 के दौरान हुए हैंडबैगों का उत्पादन उस वर्ष के दौरान सभी शाखाओं में हुए हैंडबैगों के औसत के औसत के निकटतम मान है। तो 2016 जो कि आपको ऑरेंज से दे रखा है, उन सब का आपको औसत निकालना है और वो बताना है कि किसके बराबर आ रहा है। तो जब आप सबको जोड़ोगे, एक 30 दे रखा है आपको, एक 40 दे रखा है और फिर 30 है, फिर है सैंतीस पॉइंट पाँच दे रखा है, उसके बाद में 25 दे रखा है। इन सबको यदि आप जोड़ते हो तो आपका एक सौ बासठ पॉइंट पाँच आ जाता है। ठीक है, औसत लोगे इनका 5 है तो 5 से डिवाइड कर दोगे तो 32.5 आ जाएगा आपका। अब ये देखना आपको 32.5 जो औसत आया है वो किसके बराबर है। तो देखो 32.5 30 से डेढ़ ज़्यादा है, यहाँ पर भी 30 है तो इससे भी डेढ़ ज़्यादा है, और दूसरा इसके पास में देखिए तो 37 आता है, उससे काफ़ी कम है ये, ठीक है, 5 कम है। तो सबसे निकट किसके है, 30 के निकट है। तो बी वन हो गई और बी थ्री हो गई है, एक शाखा बी वन हो गई है और एक बी थ्री हो गई, दो शाखा जिसके सबसे निकट है औसत, तो ऑप्शन नंबर 1 हो जाएगा, बी वन और बी थ्री हो जाएगा। सवाल नंबर 89 की बात करते हैं। दोनों वर्षों के दौरान दुकान सी की कुल बिक्री, दोनों वर्षों के दौरान ई की कुल बिक्री का अनुपात। सी के दोनों को जोड़ लो आप और ई के दोनों को जोड़ लो, यहाँ जोड़ोगे तो आप 80 80 160 होता है, 5 कम कर दो एक सौ पचपन हो जाएगा। और यहाँ 90 और 90 180 होता है, एक सौ पिचहत्तर हो जाएगा। इनको यदि सॉल्व करते हो तो 5 से दोगे तो 5 से यदि भाग देते हो तो 31 आ जाता है, इधर यदि 5 से भाग देते हो तो ये 3 जाएगा और 5 आएगा। ये हो चुका है आपका 31 35 का अनुपात आ चुका है, ऑप्शन नंबर आपका 3 हो जाएगा। तो यहाँ पर दोस्तों अपना एक पेपर कंप्लीट हो चुका है। आगे बढ़ते हैं। अब जो अगला पेपर है वो 9 फरवरी का सेकंड शिफ्ट का है। इसके अंदर आपको पहला सवाल क्या दिया गया था, किसी वस्तु के मूल्य में 15% की कमी करने पर उसकी दैनिक बिक्री में 25% की वृद्धि हो जाती है। तो इसकी दैनिक बिक्री पर पड़ने वाला शुद्ध प्रतिशत प्रभाव बताना है। अब देखो मूल्य में क्या हुआ है, 15% की कमी हुई है और 15% को भिन्न के रूप में आप कैसे लिखते हो, तीन बटे बीस लिखते हो, यानी 20 से कितना हो चुका है, 3 कम करने पे 17 हो चुका है। और इससे क्या हुआ, दैनिक बिक्री उसकी 25% बच चुकी है, यानी कि एक बटे चार होती है भिन्न में, यानी 4 से अब कितना हो चुका है, 5 हो चुकी है। 4 से बिक्री कितनी हो चुकी है, 5 हो चुकी है। तो क्या प्रभाव पड़ा उसकी सेल पर, इनको दोनों को मल्टीप्लाई करोगे तो 80 आ जाएगा, इनको मल्टीप्लाई करोगे तो 85 आएगा, यानी उसकी कुल मिलाकर जो सेल है वो 5% बच चुकी है। इस पर 80 पर बढ़ी है, परसेंटेज के लिए 100 से मल्टीप्लाई कर दोगे। इसको यदि आप सॉल्व करते हो तो पचास बटे आठ को यदि आप सोल्व करते हो तो आठ छिक अड़तालीस आ जाएगा, दो बचेगा, पॉइंट उतारना पड़ेगा, जीरो आई, और अब कितनी बार जाएगा, टू फाइव परसेंट आ जाएगा। Six point two five percent की वृद्धि हो चुकी है, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा। सवाल नंबर पंद्रह की बात करते हैं। एक पंचभुज भुज के चार कोण आपको दे रखा है, पांचवा कोण का मान बताना है। तो हमें पता है कि two n minus four into नब्बे, ये क्या होता है कि पंचभुज के जितने भी कोण हैं उनका योग का फॉर्मूला होता है, ठीक है, उनके योग का फॉर्मूला होता है। तो इसके अंदर आप सबसे पहले पांच भुजा, एन का मतलब है पांच भुजा, तो यहाँ पर आप रखोगे two into five minus four रखोगे इंटू नब्बे करोगे तो कितना मान आएगा, दस माइनस चार करोगे छः, तो नब्बे इंटू छः हो जाएगा, यानी कि पाँच सौ चालीस हो जाएगा, पाँच सौ चालीस हो जाएगा। और वैसे भी यदि इतनी कैलकुलेशन हमें कम करनी है तो आप है ना जो भी छह भुजाओं तक के कोणों का माप याद रखो, आंतरिक कोणों के योग याद रखो आप, ठीक है, तो वो रखोगे तो आपका इतना कैलकुलेशन कम हो जाएगी। 540 आ चुका है आपको पांचों कोणों का योग, चार कोणों का योग कर लेते हैं अब हम, सत्तर है, एक सौ दस है, एक सौ पैंतीस है और पचानवे, ये हो चुका है दस। यहाँ जोड़ोगे तो आपका कितना हो जाएगा, ये आ चुके हैं आपके दस और दस बीस और एक इक्कीस का एक, दो आई हासिल, ये चार सौ दस हो चुका है। चार सौ दस हो चुका है, पाँच सौ चालीस था, इसमें से यदि आपको चार सौ दस घटाना है तो कितना बचा, एक सौ तीस बचा, यानी पांचवा कोण कितना हो जाएगा, एक सौ तीस का हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चार आ जाएगा। सवाल नंबर इक्कीस की बात करते हैं, निम्नलिखित का गुणनफल में इकाई का अंक बताना है, यानी इनको गुणा करना है और बताना इकाई का अंक क्या आएगा। तो इनको जब मल्टीप्लाई करते हो तो बीच में एक संख्या आएगी 95, जहां लास्ट में पाँच आता है, और यहाँ पर क्या है, एक संख्या है बानवे जिसमें है दो। जब भी दो को पाँच से मल्टीप्लाई करते हो तो एक जीरो बन जाता है और लास्ट में यही आएगा, ऑप्शन नंबर आपका दो हो जाएगा। इस प्रकार से आपको पाँच और दो ढूंढने हैं सबसे पहले, ठीक है, जितने भी पाँच और दो आते हैं उनके हिसाब से जीरो बन जाता है। यदि दो पाँच और दो दो आते हैं तो दो जीरो बन जाएंगे। इस प्रकार से आपको ढूंढना है कि कितने दो और कितने पाँच है, उतने आप जीरो बन जाते हैं। अलग अलग तरीके से ये सवाल पूछे जाते हैं। सवाल नंबर पच्चीस की बात करते हैं। दो कोणों का योग आपको इतना दे रखा है, उनका अंतर इतना दे रखा है। सबसे पहले तो देखो ये पाई बाई टू है, यानी कि नब्बे डिग्री है, तो दो कोणों का योग आपको एक सौ पचपन दे रखा है, दो का अंतर आपको नब्बे दे रखा है। तो यहाँ से आप दोनों को यदि जोड़कर दो से डिवाइड करते हो तो आपका बड़ा वाला कोण आ जाएगा, और दोनों को जोड़कर दोनों को घटाकर दो से डिवाइड करते हो तो छोटा वाला कोण आ जाएगा। जोड़ो दोनों को, लास्ट में पाँच आएगा, ये चार हो चुका है, इकाई हासिल दो सौ पैंतालीस आ चुका है। दो सौ पैंतालीस बटे दो करोगे आप तो ये आ चुका है आपका पहला कोण, काटेंगे नहीं अभी हम इसको। और छोटे कोण की यदि बात करते हैं, दोनों को घटाओ आप, ये दस बचेंगे और पचपन, पैंसठ बटे दो हो जाएगा छोटा वाला कोण। अब हमें रेडियन में पूछा गया है, तो रेडियन के लिए आप क्या करते हो, पाई बटे एक सौ अस्सी से डिवाइड कर देते हो, इस प्रकार से डिवाइड कर देते हो। अब आप इसको काटोगे तो कितना आएगा, बड़ा वाला कौन पूछा है तो एक्स का मान था कितना आ चुका, दो सौ पैंतालीस इंटू पाई बटे एक सौ अस्सी था बटे दो था। पाँच से यदि काटते हो तो पाँच चौका बीस आ जाएगा, पाँच नहीं पैंतालीस आ चुका है, पाँच तीन पंद्रह आ चुका है, पाँच छः तीस हो चुका है, ये हो चुका है। थोड़ा और सरल कर लेते हैं, ऊपर तो आ चुका है फोर्टी नाइन पाई और नीचे आ चुका है बहत्तर, तो ये आपका कोण हो चुका है, ऑप्शन नंबर तीन हो गया। सवाल नंबर उनतीस की बात करते हैं, कोस टू थीटा का मान आपको एक बटे दो दे रखा है, तो कोस में कब एक बटे दो आता है, जब साठ डिग्री होता है, यानी कि टू थीटा का मान साठ डिग्री आ चुका है, ऐसे कह सकते हो आप। टू थीटा का मान कितना आ चुका है, साठ डिग्री, क्योंकि आप एक बटे दो की जगह लिख दोगे कोस कोस साठ डिग्री, फिर कोस कोस है, हम यदि तुलना करके देखते हैं तो टू थीटा का मान साठ डिग्री आ जाएगा, तो थीटा का मान कितना आ जाएगा, यहाँ से तीस डिग्री आ जाएगा। अब जब आप इसका मान निकालना है आपको, इसके अंदर वैल्यू पुट करोगे, साइन पिचहत्तर माइनस तीस करोगे तो पैंतालीस आ जाएगा, और इसकी वैल्यू आपको पता है एक बटे रूट टू होती है, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। क्वेश्चन सैंतीस, दो वर्गों के क्षेत्रफलों का अनुपात आपको सोलह अनुपात नौ दे रखा है, परिमाप का अनुपात पूछा गया। हम जानते हैं, देखो यदि भुजा का अनुपात जो होता है वही ऊंचाई का अनुपात होता है, दोनों वर्ग की ऊंचाई का हो जाएगा, और वही अनुपात किसका होता है, परिमाप का होता है। मगर जब क्षेत्रफल की बात करते हैं तो उसका अंडररूट होता है, क्षेत्रफल का अंडररूट इनके बराबर होता है, इस प्रकार से होता है। यानी भुजा का अनुपात दे रखा है आपको, वही ऊंचाई का होगा, वही परिमाप का होगा, मगर क्षेत्रफल की जब भी बात कर की जाती है तो उसमें अंडररूट लग जाता है, चाहे त्रिभुज की बात कर लो और चाहे वर्ग की बात कर लो, किसी की भी बात कर लो। तो देखो आपको यहाँ पर क्या दे रखा है, क्षेत्रफल का अनुपात दे रखा है, परिमाप का क्या हो जाएगा, इनका अंडररूट लोगे, सोलह का अंडररूट कितना आ जाएगा, पहले लिख देते हैं हम सोलह, यहाँ पर नौ आ जाएगा, अंडररूट लोगे तो कितना आ जाएगा, चार अनुपात तीन आ जाएगा। यही भुजा का अनुपात है, यही परिमाप का अनुपात है, यही ऊंचाई का अनुपात है, चार अनुपात तीन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। सवाल नंबर अड़तालीस की बात करते हैं।
ये दे रखा है आपको x का मान बताना है। तो देखो इधर भी दे रखा है इधर भी। सबसे पहले इसका मान बताओ कितना होता है, इसका मान एक होता है। अब हमारे पास क्या बचा, अंडर टू था, इसको इधर ले आते हैं, तो यहाँ बचा आपके पास साइन फाइव एक्स माइनस पाँच डिग्री बराबर एक बचा, और उधर से अंडर टू आएगा तो नीचे आ जाएगा। अब देखो एक बटे अंडर टू साइन के अंदर किसका मान होता है, क्योंकि हमें इधर से साइन हटाना है, इसलिए हम देख रहे हैं कि साइन के अंदर किसका मान होता है। तो हम कह देंगे साइन पैंतालीस का मान होता है, तो इसकी जगह साइन पैंतालीस लिख दिया है। अब देखो दोनों तरफ साइन साइन हो चुका है, तो हम एंगल की तुलना कर सकते हैं। पाँच एक्स माइनस पाँच यहाँ से किसके बराबर आ जाएगा, पैंतालीस डिग्री के बराबर आ जाएगा। पाँच को यदि आप उधर लेके जाते हो तो ये पचास बन जाता है, और सॉल्व करोगे तो x बराबर दस आ जाता है। तो आपको x का मान पूछा गया था, ऑप्शन नंबर तीन आ चुका है। सवाल नंबर फोर्टी थ्री की बात करते हैं। अब देखो इस चीज़ को देखो, पहले आप खुद सॉल्व करो फिर मेरा वाला सॉल्यूशन देखना। तो देखो मैंने दोस्तों आपको क्या बताया था कि जब भी आपको इस प्रकार से दे रखा है साइन ए साइन बी, ठीक है, तो ये किसके बराबर होते हैं, वन के बराबर। कब होते हैं, चाहे साइन में दे रखे हो, चाहे कोस ए कोस बी दे रखे हो आपको, या फिर कोई भी एंगल दे रखा हो, कब ये बराबर होते हैं, जब ए और बी का योग नब्बे के बराबर होता है। तो हम क्या करेंगे, ये वाला एंगल प्लस ये वाला एंगल दोनों किसके बराबर होंगे, यहाँ से पता चल चुका है हमें नब्बे के बराबर होंगे। अब देखो यहाँ हमें जो वैल्यू निकालनी है उसके अंदर केवल ए है, तो हम ए की वैल्यू निकाल लेते हैं। जोड़ा कितना आया मान, टू ए आ जाएगा, बी से बी कट जाएगा नब्बे के बराबर, तो ए की वैल्यू कितनी आ चुकी है, पैंतालीस डिग्री आ चुकी है। तो आपके पास ए की वैल्यू आ चुकी है, इसके अंदर रखना है अब आपको। तो हमें को किस में रखना है, कोट में। टू इंटू पैंतालीस तो ऊपर नब्बे आ जाएगा, तीन से भाग दोगे तो ये आपका कोट तीस डिग्री आ चुका है। कोट तीस का मान बस अब बताना है आपको, अंडर थ्री होता है। ये ऑप्शन नंबर आपका चार आ जाएगा इस प्रकार से। सवाल नंबर छियालीस, दो धनात्मक संख्याओं का एलसीएम और एचसीएफ का गुणनफल आपको छत्तीस दे रखा है। दो धनात्मक संख्याएं, ठीक है, यानी कि पहली संख्या और दूसरी संख्या का गुणनफल होता है एलसीएम इंटू एचसीएफ के बराबर। अब एलसीएम इंटू एचसीएफ का गुणनफल छत्तीस दे रखा है, इसका मतलब पहली संख्या और दूसरी संख्या का गुणनफल आपको छत्तीस दे रखा है।
दूसरा, पहली संख्या में से यदि दूसरी संख्या घटाते हैं तो ये जो अंतर आता है ये आपको पाँच दे रखा है, ठीक है। दो इक्वेशन आ चुकी है आपके पास। अब आपको देखना है कि दो संख्याएं ऐसी देखनी है ऑप्शन से जिनको मल्टीप्लाई करने पर छत्तीस आता है और घटाने पर पाँच आता है। तो ऑप्शन नंबर एक को जब आप करोगे, मल्टीप्लाई करोगे, पाँच को आठ से करोगे तो चालीस है, दूसरे को करोगे चार से नौ को करोगे तो छत्तीस आएगा, घटा के भी देख लो पाँच आएगा, तो ये हमारा ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। इस प्रकार से आपको करना है। सवाल नंबर फोर्टी नाइन, छह अंकों की छोटी से छोटी संख्या और बड़ी से बड़ी धनात्मक संख्या का योग ज्ञात कीजिए जो केवल जीरो चार छह अंकों से बनी है और इनमें से प्रत्येक अंक कम से कम एक बार तो उसको लेना है। तो सबसे बड़ी संख्या बनाते हैं, सबसे सबसे पहले बड़ी संख्या बनाते हैं, क्या बनेगी? तो यदि छः को सबसे आगे ले लो, छः अंक लाने हैं हमें, छः अंक लाने हैं, ठीक है, और तीनों अंक कम से कम एक एक बार तो आना चाहिए। तो देखो छः अंक की बनानी है हमें, पाँच और ये छः, तो सबसे छोटा अंक लास्ट में रख देते हैं, उससे बड़ा यहाँ पर रख देते हैं और बाकी जगह आप ये फिल कर दो। ये आपकी सबसे बड़ी संख्या हो गई। सबसे छोटी संख्या की यदि बात करते हैं क्या होगी, जीरो को तो सबसे आगे लिख नहीं सकते हम, यानी चार को लिखना पड़ेगा। सबसे लास्ट में जो सबसे बड़ा है वो लिख देते हैं। अब यहाँ पर आप चार जीरो लिख दो, इससे छोटी और कोई संख्या नहीं होगी इन तीन अंकों से बनी हुई। अब आप इनको जोड़ लो, यहाँ पर छः आएगा, यहाँ पर चार आएगा, यहाँ पर छः आएगा, यहाँ पर छः आएगा, छः आएगा, यहाँ दस। कम से कम एक बार तो अंक को यूज करना था, इसलिए उसको एक बार तो लेना पड़ेगा आपको, इसलिए तो ये आपकी संख्या आ चुकी है, ऑप्शन नंबर आपका चार आएगा। सवाल इक्यावन की बात करते हैं। पृथ्वी अपनी धुरी पर एक चक्कर पूरा करने में चौबीस घंटे का समय लेती है। यह पाँच घंटे चौबीस मिनट में कितने कोण पर घूमेगी? पूरा चक्कर कितने का होता है? तीन सौ साठ डिग्री का होता है। और यहाँ पर आपको पाँच घंटे चौबीस मिनट दे रखा है। सबसे पहले तो इसको चेंज करते हैं घंटों के अंदर, तो चौबीस को मैं साठ से डिवाइड कर देता हूँ तो ये आपके घंटे आ जाएंगे। तो पाँच तो ये आ चुका है और ये आपका आ चुका है दो बटे पाँच आ चुका है। भिन्न में चेंज करते हैं मिश्र भिन्न को, पच्चीस और सत्ताईस बटे पाँच आ जाएगा, यानी इतने घंटे ये हो चुका है। अब देखो, पृथ्वी अपनी धुरी पर एक चक्कर चौबीस घंटे में, यानी चौबीस घंटे के अंदर वो तीन सौ साठ डिग्री घूम जाती है, तो एक घंटे के अंदर तीन सौ साठ बटे चौबीस इतना घूमेगी, इतना डिग्री घूमेगी। और हमसे पूछा गया है सत्ताईस बटे पाँच, तो तीन सौ साठ बटे चौबीस इंटू सत्ताईस बटे पाँच घंटे में कितना घूमेगी। अब देखो, ये नौ बार जाएगा तीन से, ये आठ बार जाएगा। आठ से यदि तीन सौ छत्तीस, तीन सौ साठ को काटते हैं तो चार और पाँच बार चला जाएगा।
पाँच से यदि काटोगे तो नौ बार जाएगा, यानी कि 81 आ चुका है, 81 डिग्री घूमेगी। ऑप्शन नंबर आपका चार हो जाएगा। सवाल नंबर साठ की बात करते हैं। एक महिला ने साधारण ब्याज पर कुछ राशि उधार ली, चार वर्ष के बाद उसने ऋण चुकाने के लिए ऋणदाता को धनराशि का छः बटे पाँच दे दिया, यानी कि पहले पाँच थी तो कितना चुका रही है वो छः चुका रही है। कहने का मतलब ये ब्याज की दर बतानी है हमें। साधारण ब्याज पर राशि ली है, चार वर्ष के लिए लिए, यानी राशि पाँच थी, अब कितना दे रही है, छः दे रही है। कितने साल में, चार साल में, ठीक, यहाँ चार साल में दे रहे हैं, दर को एक्स मान लेते हैं, बटे सौ कर देते हैं। अब राशि छः हो गई है, इसका मतलब ब्याज कितना आया, एक आया। तो ये हो चुका है मूलधन इंटू वर्ष इंटू दर बटे हंड्रेड बराबर ब्याज। एक्स का मान निकाल दो। अब एक्स को एक साइड रख लिया है, सौ बटे बीस हो जाएगा दूसरी साइड जाके, तो ये आपका पाँच परसेंट दर आ चुकी है, एक्स बराबर पाँच परसेंट आ चुकी, ऑप्शन नंबर एक हो गए। सवाल नंबर बासठ की बात करें, एक व्यक्ति ने तीन द्रव 420 लीटर, 475 लीटर और चार सौ पचानवे लीटर, ये तीन ले रखे हैं। प्रत्येक को एक दूसरे के साथ मिलाए बिना, मिलाना नहीं है, बोतलों को भरना है और प्रत्येक बोतल पूरी पूरी भर जानी चाहिए। इसके लिए आवश्यक बोतलों की न्यूनतम संख्या बतानी है, यानी कि एक बोतल में एक ही तरह का विलयन होना चाहिए, द्रव होना चाहिए इस प्रकार से, और पूरी बोतल भर जानी चाहिए। तो ऐसी कितनी बोतल्स होगी, ठीक है। तो सबसे पहले आपको ऐसे सवालों में क्या करना पड़ेगा, एचसीएफ लेना पड़ेगा। एचसीएफ देखो, अब ये पाँच से तीनों की तीनों संख्याएं कट रही है, तो पाँच यदि मैं देता हूँ भाग तीनों में, उसके बाद में पाँच तो एक आगे हमें एचसीएफ लेना है। अब पाँच का यदि आप भाग देते हो तो कितना बचता है फिर, ये बचा आपका पाँच का भाग देने पर पाँच पाँच आठ है चालीस, पाँच चौका बीस, चौरासी आ चुका है। इसमें यदि आप भाग देते हो तो नौ बार जाता है, फिर पाँच बार जाता है, इसमें नाइन नाइन बार जाएगा, निन्यानवे। अब देखो इसमें से कुछ कॉमन आ रहा है क्या, तीन का भाग जाएगा, ये बारह इसमें जाएगा, ये चौदह बन चुका है योग, इसमें तीन का भाग नहीं जाएगा, तो यानी कि अब इसमें से किसी का भी भाग नहीं जाएगा, कुछ भी कॉमन नहीं आएगा, तो आपका एच सी एफ पाँच आ चुका है। अब जो भी आया है बचा है, आपने जब एच सी एफ कॉमन ले लिया है, यानी बोतल का जो साइज है वो पाँच लीटर है। कहने का मतलब यदि आपसे बोतल का साइज पूछते हैं कि कितने लीटर की बोतल यूज की जाए तो वो पाँच लीटर की होती। बोतल की यदि संख्या पूछी है तो आप इन सबको जोड़ दो, चौरासी प्लस पिचानवे प्लस निन्यानवे, इन सबको जोड़ दो। जोड़ोगे तो कितना आएगा? नौ और नौ अट्ठारह, एक आई हासिल, नौ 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 सत्ताईस हो जाएगा, दो सौ अठहत्तर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर दो आ जाएगा। इस प्रकार से। सवाल नंबर पैंसठ, चावल की एक किस्म के मूल्य में बीस परसेंट की वृद्धि होती है। बीस परसेंट का मतलब क्या है? एक बट्टे पाँच। आगे बढ़े, एक आदमी को छः सौ तीस रुपये में उसी किस्म के चावल की उससे तीन के जी कम मात्रा मिली जितना उसे पुराने मूल्य पर मिल रहा था, यानी जितना पहले मिल रहा था उसको अब रेट बढ़ने के बाद क्या हो गया, उसे तीन के जी कम मिल रहा है। चावल की उस किस्म का पुराना मूल्य बताना है। पहले पाँच था मूल्य, अब एक बढ़कर छः हो गया है, ठीक है, इतना हो गया है। मूल्य तो बराबर खर्च कर रहा है, पहले भी छः सौ तीस रुपये लगा रहा था, अब भी छः सौ तीस लगा रहा है। तो जो मात्रा आएगी, ये तो मूल्य हो चुका है, जो मात्रा है वो उल्टा हो जाएगा। छः, पहले छः आता था तो अब थोड़ा कम आएगा, पाँच आएगा, कम पाँच आएगा, ठीक है, ये हो चुका है। अब वो क्या कह रहा है कि तीन के जी कम आता है, यहाँ पर मात्रा कितना है, एक अनुपात है, एक्चुअल में इसकी वैल्यू कितनी है, तीन के जी है, एक की वैल्यू तीन आ चुकी है। हमसे कौन सा पूछा गया है, पुराना वाला की कीमत, तो पुरानी वाली मात्रा निकालेंगे, छः को तीन से आप जब मल्टीप्लाई करोगे तो आपका अठारह आ जाएगा, यानी कि पुरानी मात्रा कितनी है, अठारह के जी है, ठीक है, अठारह के जी। अब टोटल पैसे आपके पास पता है, छः सौ तीस रुपये खर्च करता है और अठारह किलो लाता है, पहले लाता था, तो प्रति केजी का मूल्य कितना हो जाएगा, ये प्रति केजी का मूल्य आ जाएगा इसका, कितना आ रहा है, अठारह से आप जब भाग दोगे इसका, अठारह तीन चौपन आएगा, चौपन यहाँ से चौपन आएगा और उसके बाद में नौ आया, एक नौ और जीरो फिर पाँच बार चला जाएगा, पैंतीस आ जाएगा, पैंतीस रुपये प्रति केजी ये मूल्य आ चुका है पहले वाला, ऑप्शन नंबर आपका तीन हो जाएगा। इकहत्तर की बात करते हैं, दो संख्याओं का महत्तम समापवर्त्य आपको उनतीस दे रखा है एलसीएम, और एलसीएम के दो अन्य गुणनखंड आपको देखो, एचसीएफ तो आपको क्या दे रखा है, उनतीस दे रखा है, और वो कह रहा है कि एलसीएम के दो अन्य गुणनखंड आपको तेरह और सत्रह दे रखी, और एचसीएफ खुद एक एलसीएम का गुणनखंड होता है, ये आपको पता है, तो इन तीन, ये तीनों गुणनखंड हो जाएंगे एलसीएम के। अब पूछा गया है कि इनमें से छोटी संख्या क्या होगी, तेरह के टुकड़े भी नहीं होते हैं, सत्रह के टुकड़े भी नहीं होते हैं, तो हम कह सकते हैं कि पहली संख्या हमारी एक संख्या तो क्या आ जाएगी आपकी, कि जब एचसीएफ को आप इससे मल्टीप्लाई करोगे तेरह से, एक बार आप सत्रह से मल्टीप्लाई करोगे तो तेरह को उनतीस से करना है और एक बार तेरह को सत्रह को। अब छोटी पूछी है तो आप ये हो जाएगी और बड़ी पूछी है तो ये हो जाएगी।
तेरह निम्मे कितने होते हैं? एक सौ सत्रह, ग्यारह आया यहाँ, उन छब्बीस और ग्यारह कितना हो जाएगा? छब्बीस और ग्यारह सैंतीस हो जाएगा, तीन सौ सतहत्तर आ जाएगा, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। सवाल नंबर तिरासी की बात करते हैं। A plus B plus C बराबर आठ दे रखा है, तीन संख्याओं का योग तथा बी और सी दोनों शून्य से बड़े धन पूर्णांक हैं। ए का अधिकतम मान बताना है। बी क्या कहा है? शून्य से बड़े धन पूर्णांक है, यानी पूर्णांक है। शून्य से बड़े क्या होते हैं? एक से स्टार्ट हो सकता है, एक हो सकता है, दो हो सकता है, तीन। अब हमें क्या करना है? ए का मैक्सिमम मान बताना है। तो तीन संख्याएं आपके पास है, A plus B plus C बराबर आठ, इस प्रकार। अब देखो बी और सी का ऐसा क्या मान रखें हम, बस जीरो से बड़ा होना चाहिए, ये कंडीशन दी है कि ए का मान मैक्सिमम हो। तो बी और सी का सबसे छोटा मान रखो आप, एक रख दो यहाँ पर, यहाँ पर भी एक रख दो। ये कहा है कि बस इतना कहा है हमें कि बी और सी दोनों शून्य से बड़े हैं और धन पूर्णांक है। कुछ भी हो सकते हैं, बराबर हो सकते हैं, नहीं बराबर भी हो सकते हैं, दोनों हो सकते हैं, ऐसा कुछ कहा नहीं है, तो दोनों हो सकते हैं। तो मैंने बी का मान भी वन रख दिया और सी का मान भी वन रख दिया। तो यहाँ से अब यदि आप ए का मान निकालते हो कितना आएगा, ए बराबर आपका आ जाएगा छः आ जाएगा, ये दो उधर चला जाएगा, घटेगा तो छः आ जाएगा। तो यही सबसे बड़ा मान होगा क्योंकि इन तीनों का योग तो आठ ही आना है। तो बी और सी की न्यूनतम वैल्यू रखोगे तो ए की मैक्सिमम वैल्यू आएगी, ऑप्शन नंबर तीन हो जाएगा आपका। सवाल नंबर 86 बात करें, दिए गए बार ग्राफ में चार वर्षों के दौरान कंपनी का उत्पादन उत्पादन और बिक्री दर्शाया गया है। नीले वाले भाग का उत्पादन है और ये ग्रीन वाला आपको क्या है, बिक्री दिखाई गई है करोड़ में, उत्पादन आपको लाख में बताया गया। जो नीला वाला भाग है वो उत्पादन है और ये लाख में बताया गया है और ये आपको करोड़ में बताया गया है, करोड़ में बताया। तो अब देखो दर्शाया गया है। अब प्रश्न की बात करते हैं, क्या दे रखा पूछा गया है किस वर्ष में प्रति इकाई प्रति इकाई मूल्य ढाई सौ रुपये था। अब देखो पहले वर्ष की यदि बात करते हैं 2015 की, टोटल डेढ़ सौ रुपये की बिक्री यानी डेढ़ सौ करोड़ की बिक्री हुई है और उत्पादन कितनी वस्तुओं का हुआ है, सौ लाख वस्तुओं का उत्पादन हुआ है। अब जब आप इसको डिवाइड करोगे, डिवाइड करोगे, ऊपर करोड़ है नीचे लाख है, तो लाख से यदि करोड़ बनाते हैं, करोड़ से देखो ऊपर आपको करोड़ में दे रखा है, करोड़ को और नीचे लाख में दे रखा है, दोनों को बराबर करना पड़ेगा। तो करोड़ को लाख में बनाओगे तो दो जीरो लगानी पड़ेगी आपको, तो यहाँ आप दो जीरो लगा दोगे।
एक जीरो से ये दो जीरो कट गई है, एक जीरो बच गई है आपके पास, तो यहाँ कितना आ रहा है, डेढ़ सौ आ रहा है। जब आप 2018 की बात करते हैं, टोटल बिक्री हुई थी 500 करोड़ रुपए की, लाख में देखें तो इतनी हो जाएगी, दो जीरो लगा दिए। और यूनिट कितनी बनी है, 200 लाख बनी है। तो अब देख लो उत्पादन इतनी बनी है, यहाँ से डिवाइड किया तो दो जीरो से दो कट के ढाई सौ आ चुका है, तो यहाँ से आ जाएगा ढाई सौ। बाकी भी आप डिवाइड करोगे तो ढाई सौ नहीं आएगा, केवल यहीं से आएगा। तो ये एक वस्तु की कीमत है ना ढाई सौ आ चुकी है। 200 लाख वस्तुएं थी और पाँच लाख, पाँच लाख लाख पैसे थे, यानी पाँच लाख लाख के अंदर, या कह दो पाँच लाख लाख के अंदर बिक्री हुई या पाँच करोड़ बिक्री हुई और टोटल वस्तुएं 200 थी, तो प्रति वस्तु की कीमत कितने में बिकी, वो ढाई सौ रुपये में बिकी, आ चुका। ऑप्शन नंबर हो जाएगा 2018 की किसके अंदर, कौन से वर्ष के अंदर प्रति इकाई मूल्य ढाई सौ रुपये था, तो ऑप्शन नंबर एक हो जाएगा। सवाल नंबर सत्तासी की बात करते हैं, यदि 2017 में वस्तुएं 2016 के समान मूल्य पर बेची गई थी तो 2017 में कुल बिक्री कितनी, कितनी रही होगी। 2017 में वस्तुएं, वो कह रहा है कि 2016 में जितने में बेची है, 17 में वस्तुएं दो हज़ार सोलह, दो हज़ार सोलह के समान मूल्य पर बेची गई। यानी देखो क्या करना पड़ेगा, 2016 में प्रति प्रति वस्तु कितना मूल्य में बेची गई वो निकालते हैं। तो 2016 के अंदर बात करें तो इतना था, इसको प्रति वस्तु से डिवाइड किया तो इतना आ गया है। ऊपर वाला करोड़ में है तो लाख में बनाने के लिए दो जीरो लगा दिए, तो यह आ चुका है कि प्रति वस्तु का मूल्य कितना था 2016 में। अभी सॉल्व नहीं करेंगे, बस प्रति वस्तु मूल्य निकाल लिया है। अब वो कह रहा है कि यदि 2017 में भी इतने ही मूल्य पर बेचा जाए तो कुल कितनी बिक्री हुई है, तो 150 वस्तुएं बेची गई। देखो मूल्य क्या तो ये आ चुका है, प्रति वस्तु मूल्य है ये तो, और 150 वस्तुएं बेची गई है 2017 में, तो प्रति वस्तु मूल्य इंटू जितनी वस्तुएं बेची गई है। जैसे आप 5 पेन खरीदते हो तो 5 तो मूल्य वस्तुएं हो गई है, और प्रत्येक पेन का 5 मूल्य देते हो या 6 रुपए देते हो, तो वो मूल्य ये रहा, ये वस्तुएं। टोटल दोनों को मल्टीप्लाई करते हैं हम टोटल बिक्री के लिए। तो अब इसको आप सरल कर लो, तो 0 से देखो 0 कट जाएगी, 5 से ये 3 बार जाएगा, 5 से ये 5 बार जाएगा, ये हो चुका है। अब 5 से यदि आप इस पूरे को काटोगे तो पाँच सात है और इतना आ जाएगा, यानी ये आपके पास इक्कीस हज़ार इक्कीस हज़ार इक्कीस हज़ार लाख की बिक्री हुई है, इक्कीस हज़ार लाख की बिक्री हुई, ये हो गया आपके पास। और यदि करोड़ की बात करें तो ये दो जीरो हटा दो, यानी 210 करोड़ की बिक्री हुई है। ये लाख में बिक्री पूछे तो ये हो चुकी है, करोड़ में पूछे तो दो जीरो हटा दो, इस प्रकार से हो गया। सवाल नंबर 88 की बात करते हैं। सड़कों पर किए गए व्यय के संगत वृत्तखंड द्वारा निर्मित केंद्र कोण का लगभग मान ज्ञात कीजिए। देखो रोड ये है, यानी नौ पॉइंट पिचहत्तर, नौ पॉइंट बहत्तर है, इसका बताना है। इसका पूरा कोण यदि 360 डिग्री है तो नौ पॉइंट बहत्तर बताना है कि इसका कितना है। नौ पॉइंट बहत्तर, दो जीरो हटाओगे नीचे सौ आ जाएगा। लगभग में मान बताना है आपको। एक जीरो से देखो एक जीरो कट गई है। अब आप ऊपर है ना जो उनको मल्टीप्लाई कर लो, छत्तीस को आप इससे मल्टीप्लाई करोगे तो देखो छत्तीस का मेरे को पाड़ा नहीं है, मैं क्या करूँगा इसको डबल कर दूंगा, इसको आधा कर दूंगा। देखो इसको यदि हम डबल करते हैं तो ये आपका चार हो जाएगा, चौदह, अट्ठारह और एक उन्नीस इतना आ जाएगा। अब ये हो गया अट्ठारह। अब आप इसको मल्टीप्लाई कर लो, नीचे आपके पास हज़ार है, अठारह चौक बहत्तर, सात आई बहत्तर, फिर नाइन सात आई हासिल। अब क्या एक सौ बासठ और सात सोलह यहाँ पर हासिल आ गई। अट्ठारह और सोलह कितना हो जाएगा, आठ चौंतीस हो जाएगा, इतना आ चुका है। नीचे तीन जीरो है तो तीन स्थानों के बाद क्या होगा, पॉइंट लग जाएगा, यानी कि चौंतीस पॉइंट नाइन नाइन टू ये हो जाएगा। कितना होया लगभग की बात करें तो पैंतीस परसेंट के आसपास आ चुका, पैंतीस डिग्री के आसपास आ चुका है केंद्रीय। ये आपका ऑप्शन नंबर तीन हो चुका है। सवाल नंबर 89 की बात करें, दिए यदि दुग्ध उत्पादनों पर किए गए व्यय और अन्य मदों पर किए गए व्यय का अंतर 7.2 है। डेयरी प्रोडक्ट्स का कहाँ पर दे रखा है, सात परसेंट दे रखा है, और अन्य की बात करते हैं, अन्य की बात करते हैं तो उन्नीस परसेंट है। तो इन दोनों का अंतर बारह परसेंट है और इसकी वैल्यू आपको सात पॉइंट टू मिलियन दे रखी है। कुल बजट पूछा है तो एक परसेंट की वैल्यू सात पॉइंट टू बटे बारह हो जाएगी। कुल बजट का मतलब सौ परसेंट की वैल्यू सेवन पॉइंट टू बटे बारह इंटू सौ कर दोगे, ये पॉइंट से एक जीरो कट जाएगी।
बारह का बहत्तर में भाग देते हो तो छः बार जाता है और एक जीरो साठ, यानी कुल व्यय सात मिलियन है। कितना मिलियन है? साठ मिलियन, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा। तो दोस्तों यहाँ पर आज का अपना पेपर कंप्लीट हो चुका है। ये कैसा लगा आप कमेंट में ज़रूर बताना। कोई भी सवाल यदि आपको समझ में नहीं आया तो आप कमेंट कर सकते हैं। और मिलते हैं इसी प्रकार के एक और पेपर के साथ। Thank you दोस्तों।